दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि Bin Bulaaye Dusro Ki Shaadi में free me ghus ke kese khana khate हैं। रिसेप्शन में एंट्री करते वक्त हमेशा ध्यान रखें कि चेहरे पे नर्वसनेस नहीं होना चाहिए और कभी भी गलती से अकेले मत घुसना, वरना डाउट हो जाएगा सबको। इंतजार करना, कोई अगर सामने से जा रहा हो तो उनके पीछे पीछे अंदर घुस जाना। एकदम कॉन्फिडेंस से अंदर घुसने का, मानोगे जैसे आपके बाप की शादी हो रही हो। एंट्री गेट में पहुंचते ही आपको सबसे पहले अपने मन में एक नक्शा बनाना है कि दूल्हा दुल्हन किस तरफ है और आपके खाने के आइटम्स कहाँ सर्व हो रहे हैं। फाइनली आपको धीरे धीरे जहाँ पे खाना सर्व हो रहा है उस तरफ चलना है और ध्यान रखना है कि दूल्हा दुल्हन आपको ना देख पाए। चलो thank God धुआं छोड़ दिया गया है, अब मुझे कोई नहीं देख पाएगा। कुछ लोग बहुत बड़ी गलती करते हैं, जाते साथ ही खाना स्टार्ट कर देते हैं, जिससे आप शक के घेरे में आ जाओगे। ये गलती कभी मत करना। पहले जाके क्या क्या आइटम्स बने हैं कहाँ पे वो एक नजर डाल देना। उसके बाद हाथ में एक कोल्ड ड्रिंक्स का ग्लास लिया, आपको ये दिखाना है कि आप इंजॉय कर रहे हो पार्टी। इससे क्या होगा ना, लोगों का आपके ऊपर शक आना कम हो जाएगा। उसके बाद हाथ में प्लेट लेके मौके का फायदा उठा के लाइन में लग जाने का। ए भाई थोड़ा और देना। हमेशा ध्यान रहे एक ही टाइम पे सारे चीजें आपको ले जाना है, क्योंकि दोबारा आके लेने का रिस्क कभी मत लो। अरे आंटी आगे बढ़ना यार, घर में खाना नहीं मिलता क्या? तो दोस्तों आप भी ऐसा ही करना, अगर आप पे बाजू वाले अगर आगे नहीं बढ़ रहे हो तो आप उनको ओवरटेक करके आगे चले जाओ, क्योंकि आप जितना देरी वहां पे रुकोगे लोगों का शक आपके बढ़ सकता है। फाइनली मटन, जिसके लिए मैं अंदर आया हूँ खाना खाने के लिए। अबे अबे ये क्या तू प्रसादी दे रहा है क्या? ओए अबे लड़की को दो चार बार दे चुका है तू, तू जानता है मैं दोबारा नहीं आऊंगा। ओ मैडम चल। फाइनली जैसे तैसे करके आपको प्लेट भर देना है। उसके बाद जो दूसरा काम है आपको ये करना है कि आपके जैसे बहुत ऐसे आए होंगे बिना बुलाए खाना खाने के लिए, कोई अगर डरा सहमा कहीं खड़ा होगा तो उसके साथ मिल जाना है, एक कंपनी भी आपको मिल जाएगी और लोगों को शक भी नहीं होगा। तो मैं ढूंढ रहा हूँ कोई ऐसा है क्या। ओ यस, कोई दिखी डरी हुई। Hello excuse me madam, madam. अबे तू, अबे यार ये मरवाएगी मुझे, ये भी free ka khana खाने आ गई इधर। पर गलती से कभी खाना खाते ही तुरंत वहां से एग्जिट मत मार देना, वरना आप लोगों के शक के घेरे में आ जाओगे। आपको क्या करना है, वहां पे जो लड़कियां रहेंगी उनका फोटोग्राफर बन जाना है, तो लोगों को लगेगा कि भाई ये उनका ही टीम मेंबर है कोई, और फोटो लेने में हेल्प कर रहा है। अरे एकदम गजब आया मैडम, अरे एकदम मस्त आया मैडम पिक्चर, और लोगे क्या? हाँ मैडम बट दस रुपया एक पिक्चर का लूंगा। हाँ चलो हो गया मैडम, बहुत अच्छा। हाँ चलो हो गया मैडम, दस रुपया निकालो। फोटोग्राफर बन के आपने सबका दिल जीत लिया होगा, आपके पकड़े जाने के चांसेस भी बहुत कम हो जाते हैं। बट फिर भी रिस्क नहीं लेने का और आपको थोड़ा सा टाइम पास करने के लिए आइसक्रीम लेके हाथ में खड़े हो जाने का। आइसक्रीम खाते खाते आपको देखना है कि एग्जिट गेट में कोई मौजूद है कि नहीं। जब एग्जिट गेट खाली रहेगा आपके लिए चांसेस बढ़ जाएंगे कि आप वहां से निकल जाओगे, वो भी सुरक्षित। दूसरी तरफ अपनी बहन भी अपार परिश्रम कर रही है ताकि लोग उसको शक ना करें, इसलिए वो दूल्हा दुल्हन के परिवार लोगों के साथ डांस कर रही है। हालांकि मैं ये रिकमेंड नहीं करूंगा दोस्तों, यहाँ पे आप कभी भी पकड़े जा सकते हो।
भैया भाभी मैं इतना डांस कर रही हूँ तब से घर ले जाने के लिए कुछ खाने को दो ना।
अरे ये गरीब कौन आ गया इधर यार, भगाओ इसको। गई अभी ये लड़की गई, अभी मुझे जल्द से जल्द यहाँ से निकलना पड़ेगा।
Thank God, क्योंकि लड़कियां स्टेज पे डांस कर रही है तो पूरे लोगों का ध्यान अब उधर जाएगा। तो ये एक आपके लिए एक बहुत अच्छा मौका है वहां से निकल लेने का। ध्यान रहे एग्जिट गेट की तरफ एकदम से नहीं जाने का। हर एक मिनट में दो कदम, हर एक मिनट में दो कदम, इस तरह से आपको एग्जिट गेट के पास पहुंचना है। तो गाइज फाइनली मैं सुरक्षित बिना पीटे यहाँ से निकल रहा हूँ। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, हर किसी की किस्मत हमारी जैसी नहीं होती है। अगर आप ये ट्राई करते हो तो पिट भी सकते हो। देखो अगर मैं पकड़ा गया तो मैं भाई बर्तन वगैरह धो के निकल सकता हूँ, लेकिन आपको अगर अपनी इमेज प्यारी है तो ये सब मत करना कभी। दोस्तों ऐसे ही अच्छे अच्छे टिप्स और Tricks पाने के लिए हमारे पेज को सब्सक्राइब और फॉलो कर दो। ये कोई दूसरे चैनल में आपको नहीं मिलने वाला। हेलो, चलो कल के डिनर का बंदोबस्त हो गया।